Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे KYB Verification क्या होता है, केवाईसी और केवाईबी में क्या अंतर है, KYB Verification के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी होते हैं। तो आज के टाइम पर जो ऑनलाइन बिजनेस चल रहे हैं वहाँ पर डील, वहाँ पर जो है प्रोडक्ट सेल करने के लिए KYB Verification की ज़रूरत होती है, तो उसका ही आज हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि केवाईसी वेरिफिकेशन क्या होता है। तो अगर हम केवाईसी वेरिफिकेशन की बात करें तो केवाईसी वेरिफिकेशन होता है नो योर कस्टमर, मतलब अपने कस्टमर को जानना। तो कस्टमर को जानना यानी कि जैसे आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आप किसको सेल कर रहे हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है, अपने कस्टमर को जानना। और केवाईबी जो होता है तो केवाईसी में अपने कस्टमर को जानना होता है, उसका जैसे उसका एड्रेस और उसकी आइडेंटिटी कि भाई ये बंदा अब यहीं का है या नहीं है, ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसीलिए केवाईसी वेरिफिकेशन किया जाता है। जैसे हम अगर मान लो कोई सर्विस किसी को दे रहे हैं तो वो कहाँ का रहने वाला है, इंडिया का ही है, अच्छा आदमी है या नहीं, इस टाइप की चीज़ें होती हैं। अब चलिए तो केवाईसी वेरिफिकेशन में जो डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है उनकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली दो टाइप्स के डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। पहला आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए, दूसरा एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए। तो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए कोई ऐसा नेशनल आईडी, ऐसा नेशनल आईडी जिससे ये पता चले कि ये बंदा यहीं का है, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, आपका वोटर आईडी कार्ड हो गया, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, या फिर आपका पासपोर्ट हो गया। तो ये सभी डॉक्यूमेंट जो हैं चलते हैं आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए। एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर, यहाँ पर आप आधार कार्ड दे सकते हैं, यानी ऐसा डॉक्यूमेंट जो जिसमें आपका एड्रेस जो है प्रमाणित हो किसी अथॉरिटी के थ्रू, गवर्नमेंट अथॉरिटी के थ्रू, जैसे एड्रेस प्रूफ हो गया, या फिर आपका यहाँ नेशनल मतलब आइडेंटिटी में पैन कार्ड भी हो सकता है, ठीक है, ये पैन कार्ड भी। लेकिन जैसे पैन कार्ड में बात करें तो यहाँ पर एड्रेस नहीं रहता, तो इसको आप एड्रेस में नहीं चला सकते। तो यहाँ पर एड्रेस में आपको चलाना पड़ेगा Aadhaar card, driving licence, electricity bill, इसके साथ साथ गैस का बिल और इसके साथ साथ वाटर बिल, तो ये सब चल सकते हैं। या फिर कोई भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट जो किसी गवर्नमेंट अथॉरिटी से आपको इशू हुआ हो, तो ये सारी चीज़ें केवाईसी वेरिफिकेशन में चलती हैं। और ये हर एक बिजनेस में होता है, चाहे वो ई कॉमर्स बिजनेस हो, चाहे वो ऑनलाइन बिजनेस हो, चाहे ये आपका कोई जॉब एप्लीकेशन हो, सब जगह इसकी ज़रूरत पड़ती है। या फिर आपको ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल करने हो तो सभी जगह ये ज़रूरत पड़ती है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं KYB Verification क्या होता है और इसकी कहाँ ज़रूरत पड़ती है। तो KYB Verification सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं, ये होता है ऑनलाइन, ऑनलाइन प्रोडक्ट सेलिंग में जो कंपनियां काम करती हैं उनके लिए। तो यहाँ पर जैसे अमेज़ोन की बात करें, फ्लिपकार्ट की बात करें, या फिर डील सेकर की बात करें तो इन पर अगर कोई बंदा प्रोडक्ट सेल करता है तो वो कस्टमर के साथ फ्रॉड ना कर दे, इसके लिए यहाँ पर KYB Verification ज़रूरी होता है। जैसे आप अगर अमेज़न पर कोई प्रोडक्ट सेल करने जाओगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपसे कहेगा कि आप अपना G S T I N number हमें दीजिए, यानी कि आप अपना जी एस टी नंबर दीजिए। इसका मतलब क्या है क्या कि अगर आपके पास जी एस टी नंबर है तो आप एक जेन्युइन मर्चेंट हैं, अदरवाइज हो सकता है आप लोगों के साथ फ्रॉड कर दें, उनसे पैसे लेकर जो है उनका प्रोडक्ट डिलीवर ना करें, या फिर आप कहाँ से बिजनेस कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें ज़रूरी होती हैं। इसलिए नो योर बिजनेस मतलब KYB Verification होता है उसके लिए। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है बिजनेस को जानने के लिए, क्योंकि एड्रेस आइडेंट मतलब केवाईसी करने के लिए तो आईडी और एड्रेस वेरिफिकेशन हो गया, आइडेंटिटी। तो यहाँ पर भी KYB Verification के लिए जो ज़रूरत पड़ती है डॉक्यूमेंट्स की, उसकी यहाँ पर हम लिस्ट देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर बिजनेस आइडेंटिटी वेरीफाई करने के लिए एक तो आपको टिन नंबर या पैन नंबर जो होता है बिजनेस का, दूसरा यहाँ पर G I S G G I S T N number यानी कि G S T number, goods और सर्विस टैक्स नंबर, इनकी ज़रूरत पड़ती है। दूसरा यहाँ पर जो एड्रेस वेरिफिकेशन होता है उसके लिए यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी इलेक्ट्रिसिटी बिल की, आप ज़रूरत पड़ आप जो है इलेक्ट्रिसिटी बिल प्रोवाइड कर सकते हैं, या फिर आप जो है उद्योग रजिस्ट्रेशन का जो सर्टिफिकेट है वो प्रोवाइड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर अपना रेंट एग्रीमेंट जो है उस एड्रेस, या फिर आप अगर ओनर हैं तो ओनरशिप या फिर उसका एफिडेविट कोई भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो आपके बिजनेस के KYB Verification में ज़रूरत पड़ती है। मोस्टली जो केसेस हैं उनमें पैन नंबर या फिर G I S T N number और उद्योग रजिस्ट्रेशन, इनसे ही काम चल जाता है। बाकी कुछ कंडीशन में जैसे आप अगर फूड से रिलेटेड बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पर F S S A I इस टाइप के डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, या फिर जहाँ पर आप लेबर का यूज़ करते हैं, या फिर आप अगर कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें पोल्यूशन होता है तो वहाँ पर पोल्यूशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। तो अलग-अलग बिजनेस के हिसाब से कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट्स रहते हैं। ये मैंने प्राइमरी डॉक्यूमेंट्स बताए जैसे टिन नंबर और G S T N number या उद्योग रजिस्ट्रेशन। अब चलिए एक और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं मेन पॉइंट की कि KYB Verification की ज़रूरत क्यों पड़ती है। KYB Verification की ज़रूरत पड़ती है आपका बिजनेस वेरीफाइड करने के लिए। अब बिजनेस वेरिफिकेशन क्यों ज़रूरी है? सपोज करो यहाँ पर आप मोबाइल सेल कर रहे हैं, ठीक है, आप ऑनलाइन मोबाइल सेल कर रहे हैं, एक कस्टमर आपका मोबाइल परचेज़ करने के लिए एक लाख रुपए पे करता है, ठीक है, उसने एक लाख रुपए पे कर दिए। अब ये जो प्लेटफॉर्म है अमेज़ोन, इस पर ये प्रोडक्ट सेल हो रहा है, तो यहाँ से ये क्या करेगा, यहाँ से पेमेंट अपने पास रखेगा। आपको यहाँ नोटिफिकेशन आएगा कि यहाँ से आपको यहाँ पर डिलीवरी पहुँचानी है, तो जब आप यहाँ से यहाँ डिलीवरी पहुँचा देंगे तब आपका ये पेमेंट यहाँ पर रिलीज़ होगा, इधर से कस्टमर अगर ओके करेगा तो। तो इस तरीके से क्या होता है, एक साइड से ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो जाता है और फ्रॉड जो है वो कहीं ना कहीं कम हो जाता है। अगर ये नहीं होगा, मतलब यहाँ पर मर्चेंट के बीच में KYB Verification नहीं होगा, तो कस्टमर और सेलर इन दोनों के इन दोनों के बीच में हो सकता है जैसे ये कस्टमर यहाँ पर पेमेंट कर दे, मान लो इसने टेन थाउजेंड का पेमेंट कर दिया और ये जो है यहाँ से गायब हो जाए, तो उस कंडीशन में फ्रॉड से बचने के लिए जो है KYB Verification ज़रूरी होता है। दूसरा ये मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है, जैसे मान लो एक कस्टमर, एक बिजनेस है, एक मर्चेंट है, वो डिफरेंट डिफरेंट लोगों को प्रोडक्ट सेल कर रहा है, ठीक है, प्रोडक्ट सेल कर रहा है, यहाँ पर product one, product two, product three, यहाँ से फिर आगे प्रोडक्ट सेल हुए, यहाँ पर फिर प्रोडक्ट सेल हुए, प्रोडक्ट सेल हुए। तो इस तरीके से अगर प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं, प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं, तो इस कंडीशन में क्या होगा, इन सभी से पेमेंट यहाँ पर जाएगा, इस कस्टमर को, इस मर्चेंट को पेमेंट जाएगा। तो उस कंडीशन में इसके पास जो है प्लेंटी ऑफ अमाउंट चला जाएगा, एक बड़े अमाउंट में पैसा चला जाएगा। जब एक बड़े अमाउंट में पैसा जाता है तो वो उसकी ट्रैकिंग हो जाती है। तो ये G S T I N number और ये सारे जो आपके बिजनेस रजिस्ट्रेशन या फिर आपके जो दूसरे डॉक्यूमेंट्स रहते हैं उनके थ्रू फिर आपको जो है पता चलता है कि हाँ ये डॉक्यूमेंट्स हैं, ये बंदा बिजनेस कर रहा है, इसलिए इसके पास ये पैसा जा रहा है। अदरवाइज़ अगर आप ये रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे और आप अपना जेन्युइन बिजनेस भी कर रहे हैं और जब पैसा आपके पास जाएगा तो वो सब मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर आएगा, क्योंकि आप जो है कोई भी टैक्स सरकार को नहीं दे रहे हैं। ये सारी कंडीशन यहाँ पर रहती हैं, तो इसीलिए KYB Verification की ज़रूरत पड़ती है। तो I hope आपको ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी होगी KYB Verification related. वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें दूसरे लोगों के साथ। चलिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching Asset Guuide.